नश्कार में पिंटु शिंग्यादो आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तो बात करें तो जिस तरीके से भोजपूरी इंडस्टी को ट्रेंडिंग इस्टार मिला है जिहां ट्रेंडिंग इस्टार कोई और नहीं बलकि खेसारी लाली आदो है कि भोजपूरी में कैसे वहीं कलाकार हैं जिनके 5-5-6-6 गाने एक साथ ट्रेंड करते हैं और मुझे नहीं लगता है कि भोजपूरी के इतिहास की बार छोड़ दीजी बॉलीबूर्ड में भी ऐसा कोई कलाकार पैदा हुआ है जिनके 6-6 गाने एक साथ ट्रेंड करें और हर महीने लगबग खेसारी लालियादो के गाने ट्रेंड में आ जाते हैं और इसलिए खेसारी लालियादो को ट्रेंडिंग स्टार कहा जाता है लेकिन सबसे बड़ी बात यह होते है कि खेसारी लालियादों के साथ कई सारे नाम जूडते हैं कई सारे नाम जब जूडते हैं तो खेसारी लालियादों की वज़से वो काफी ज़ाधा सुर्ख्यों में बन जाते हैं अलग-अलग कलाकारों के आपने नाम सुना होगा लेकिन उनके राइटरों की उतनी ज़्यादा चर्चा नहीं है उनके लेरिसिस्ट की उतनी ज़्यादा चर्चा नहीं है उनके उट्यूबरों की उतनी ज़्यादा चर्चा नहीं है लेकिन खेसारी लाल्यादों से जुड़ face value के साथ जाना जाता है और खेसारी लालियादों एक ऐसे कलाकार है जिनके साथ writer भी जूडता है director भी जूडता है, producer भी जूडता है चाहे वो music director भी जूडता हो लड़की जूडती हो या फिर खेसारी लालियादों को support करने के लिए लोग YouTube पर जूडते हैं हर जगा वो popular हो जाते हैं famous हो जाते हैं और उनकी गूचपूरे भोशपूरी इंडस्टी में होती रहती है और आपने अंदाज लगाए लिया हुआ कि नेपाली गर टेट्टू बनवा कर खेसारी लालियादों से बारल होई नहीं एक लाग फॉलोवर हो गए यानि कि खेसारी लालियादों मैनेजर के पास विबेक सिंग जो हैं उनके दो लाग से जादा फॉलोवर जो हैं वो फेस्बूक पर हो गए और इसकी तस्वीर साजा करते होई लिखते हैं कि इस धमाकेदार प्यार को दिल से प्रणाम हमेशा बना रहे हैं लविवाल और टीम खेसारी और अपेस टेक डीज़टल के माध्यम से यह सारी चीज़ें साधा की गई है तो अंदाजा लगा सकते हैं कि खेसारी लालियादों के मैनेजर के इतने जवर्जस तरीके की जो फोलोवर्स हैं वो लागतार बढ़ते नजर आ रहे हैं और ऐसा करना मां ट्रेंडिंग स्टार के क्लोज और नजदीकियों के साथ ही हो सकता है इस पर आपकी क्या रहे है कमेंट बॉक्स ने बताईएगा ताने बाद